Haryana at 9 PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। सांपला बाईपास चौराहे से हटाई जा रही गंदगी होगी चार दीवारी। सांपला मार्ग बाईपास चौराहे पर पिछले कई वर्षों से कचरा व कूड़ा करकट नगरपालिका द्वारा जमा किया जा रहा था। नगरपालिका के साथ साथ नरेला व आसपास के विभिन्न होटलों का भी कचरा यहाँ पर डाला जाने लगा था। नगरपालिका ने अब कचरा निस्तारण के लिए रोहतक मार्ग पर प्लांट लगा दिया है। अब शहर से जो कचरा उठाया जा रहा है उसे सीधे रोहतक मार्ग पर कचरा निस्तारण केंद्र में भी भेजा जा रहा है। यही नहीं, सांपला बाईपास चौराहे पर जो कचरे का ढेर लगा हुआ था उस कचरे को भी निस्तारीकरण करीब करीब एक करोड़ रुपए की राशि से कराया जा रहा है। इस योजना के तहत सांपला बाईपास चौराहे से कचरे के रूप में जमा गंदगी को उठाने का काम भी शुरू कर दिया गया है। कचरा उठाने के बाद होगी चार दीवारी, किसानों को मिलेगी राहत। सांपला बाईपास चौराहे पर जो गंदगी जमा थी उसे हटाया जा रहा है, वह कूड़े को भी उठा उठाया जा रहा है। नगरपालिका के इस कदम से आसपास किसानों को काफी राहत मिलेगी, क्योंकि यहाँ से कचरे से पॉलीथीन उठकर किसानों के खेत में जाती थी और फसलों को प्रभावित करती थी। यहाँ से कूड़े उठाने के बाद चार दीवारी होने से किसानों को काफी राहत मिलेगी। पार्क विकसित भी हो सकता है यहाँ। नगरपालिका सचिव नवीन कुमार का कहना है कि नगरपालिका पहले चरण में सांपला बाईपास चौराहे को इस बेहतर लोकेशन की बाउंड्री कराएगी। इसके बाद इस जमीन पर पार्क विकसित किया जाना है या अन्य कोई प्रोजेक्ट लगाया जाना है, इस बारे में विचार विमर्श के बाद ही निर्णय लिया जाएगा।
जो हमारा कूड़ा था उसको बायो लेगेसी वेस्ट के अंतर्गत उसको हमारी डंप साइट जो अपने रोहतक रोड पे है उसमें ले जाकर उसको रिसाइकल किया जा रहा है और अब कुछ ही समय में वो उसका निपटान हो जाएगा और कमेटी के द्वारा उसकी बाउंड्री वॉल करवा के और उसको कब्जे में लिया जाएगा और कोई भी व्यक्ति अगर वहाँ पे कूड़ा डालता है उस पर फाइन भी लगाया जाएगा। उस ज़मीन को जो कमेटी अपने अंडर लेके और उसकी बाउंड्री वॉल करवा के उसका सौंदर्यीकरण करवाया जाएगा।
टीका सिंह सोनब दुर्गादास वार्ड नंबर दस का रहने वाला हूँ जी, किसान हूँ मैं, बाईस किला का जमींदार हूँ जी। हम ये हमारा लगती काफ़ी ज़मीन है ये, तो हम बड़े ज़्यादा परेशान हो रहे थे जी। हमने नगर पालिका कई बार एप्लीकेशन डीसी साहब को भी दी थी, sdm साहब को भी दी थी, थी। हम बड़े बहुत ज़्यादा परेशान थे। ये हमारा बढ़िया काम होगा जी। अडंगा उठने से बदबू खत्म होगी। दिल्ली का अडंगा भी गिरता था उधर। ये आने वाले नगर पालिका ने ये ध्यान रखना, बाहर का कोई अडंगा ना गिर जाए, बाहर का कोई अडंगा गिरा तो इसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। हम कई सालों से बहुत ज़्यादा परेशान थे। ये हमारे खेत है सामने, हम हम गेहूँ बोते थे जब भी हम बहुत ज़्यादा परेशान रहते थे। तो अब ये गंदगी कटने के बाद अब सहूलियत होगी जी, हमको भी चैन की नींद आओगी। हम तो बड़े ज़्यादा परेशान थे, आंधी आवे थी, आंधी में सारी पॉलीथीन खेत में चली जाया करती थी। तो ये बढ़िया अच्छा काम है, पार्क बन जा, कोई बढ़िया ही हो जा जी, बढ़िया काम हो रहा जी ठाणे।
लगभग एक हज़ार छात्राएं इस समय शिक्षा ग्रहण कर रही हैं और बीए, बीकॉम, बीसीए, On B vocational courses, catering technology, hotel management, sports nutrition and physiotherapy. पांच हम यूजी कोर्सेज चला रहे हैं और पांच ही पीजी कोर्सेज चला रहे हैं।
करमजीत सिंह होंगे kharkhoda के नए थाना प्रभारी। विवेक मलिक को सदर गोहाना थाने की सौंपी जिम्मेदारी। kharkhoda थाना प्रभारी रहे विवेक मलिक का स्थानांतरण करते हुए उन्हें अब सदर गोहाना थाने की कमान सौंपी गई है। वहीं सिटी गोहाना थाना प्रभारी करमजीत सिंह अब kharkhoda के नए थाना प्रभारी होंगे। पुलिस अधीक्षक द्वारा जिले के कई थाना प्रभारियों को स्थानांतरित किया गया है, जिसके तहत छह इंस्पेक्टर इधर से उधर किए गए हैं। एपी गर्ग school में मटकी सजाओ प्रतियोगिता में जागृति अव्वल। बुधवार को सांपला मार्ग पर स्थित एपी गर्ग पब्लिक school में मटकी सजाओ प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें विद्यालय के छात्र अपने घर से मटकी सजाओ प्रतियोगिता के लिए सामान लेकर आए थे। प्रतियोगिता के तहत छात्र छात्राओं ने अपनी कल्पना के मुताबिक अपनी अपनी मटकी को सजाया। कई छात्रों ने इस अपनी मटकी पर रंगों से ड्राइंग करके आकर्षण रूप दिया तो कई छात्रों ने रेशमी धागों से अपनी मटकी को आकर्षित रूप से सजाया। इस प्रतियोगिता में ग्यारहवीं कक्षा की जागृति को प्रथम घोषित किया गया, जबकि नौवीं कक्षा की हर्षिता को द्वितीय व दसवीं कक्षा की खुशी को तृतीय घोषित किया गया। इस मौके पर प्राचार्य अलका गर्ग ने कहा कि इस तरह की प्रतियोगिताओं में अधिक से अधिक हिस्सा लेना चाहिए ताकि छात्रों को सर्वांगीण विकास हो सके। छात्र छात्राओं ने उत्साहपूर्व इस प्रतियोगिता में हिस्सा लिया। मेधावी छात्र छात्राओं को school स्टाफ द्वारा सम्मानित किया गया। जल्द खोला जा सकता है गोपालपुर चौराहे से बाईपास, अंडरपास का काम अंतिम चरण में। नेशनल हाईवे अथॉरिटी द्वारा गोपालपुर चौराहे पर बनाए जा रहे अंडरपास का कार्य अंतिम चरण में चला हुआ है, जिसके कारण बाईपास को वहां से बंद किया गया है, जिससे ओवरलोड वाहन kharkhoda शहर के अंदर से आवाजाही कर रही हैं, जिससे शहर में सारा दिन जाम के हालात बने रहते हैं। यह रास्ता खोले जाने के बाद वाहन सीधे गोपालपुर बाईपास से ही रफ्तार भरेंगे, उन्हें शहर के अंदर से आने जाने की जरूरत नहीं होगी। शहरवासियों को भी जाम से मुक्ति मिलेगी। गोपालपुर बाईपास चौराहे पर जो सीमेंटेड अंडरपास बनाया जा रहा है, वह कार्य अंतिम चरण में है। हालांकि वहां से kharkhoda शहर की तरफ से भी मार्ग पूरी तरह से उखाड़ा हुआ है, जिससे वहां से आने जाने में शहरवासियों व सैर करने वाले लोगों को काफी परेशानी उठानी पड़ रही है। नेशनल हाईवे अथॉरिटी के कॉन्ट्रैक्ट ने यहाँ पर अंडरपास बनाने के लिए कार्यवाही के दौरान वाहन चालकों के लिए अलग से कोई रास्ता नहीं दिया, जबकि नियमों के मुताबिक अतिरिक्त रास्ता दिया जाना चाहिए था। कॉन्ट्रैक्ट चाहते तो अतिरिक्त रास्ता बनाना चाहिए था ताकि वाहन चालकों को परेशानी ना होती, लेकिन ऐसा नहीं किया गया, न ही ऐसी कोई व्यवस्था की जो वाहन चालकों को सांपला से sonipat का रास्ता बता सके। इस तरह से पिछले करीब तीन महीने से kharkhoda में वाहन चालकों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा, जिसके साथ जाम लगने के कारण शहरवासियों को भी परेशानी उठानी पड़ रही थी। National highway authority of India के sonipat मैनेजर आनंद दहिया का कहना है कि नेशनल हाईवे तीन सौ चौंतीस बी का काम तेजी से चला हुआ है। जल्दी गोपालपुर बाईपास से वाहनों के लिए रास्ता खोल दिया जाएगा। शहर की तरफ व गोपालपुर की तरफ वाले रास्ते को विधिवत बनाया जाएगा ताकि आवागमन सुगम हो सके।
हाँ, नौ सौ साल हो गए होंगे गांव ने बसे से बसे ने। उस टाइम से और आज तक कभी भी गांव में बस का क्यों सेंटर नहीं बनाया था, क्यों सेंटर बनवाया जी। ऐसे ही गांव के सहयोग से, सारे गांव की मेहनत से, पंचायत की मेहनत से, हमारी मेहनत से गांव में एक वाल्मीकि चौपाड़ का निर्माण करवाया।
kharkhoda के अजय राठौर को भाजपा पार्टी द्वारा अनुसूचित जाति मोर्चा का प्रदेश कार्य समिति का सदस्य बनाया गया है। उन्होंने प्रदेश मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़, कृष्णलाल पवार, मोहन बड़ोली, राजीव जैन व जिला अध्यक्ष तीर्थ राणा का आभार व्यक्त किया है। उन्होंने कहा कि जिस तरह पार्टी में उनकी ईमानदारी व कर्तव्य निष्ठा को देखते हुए उन्हें यह पद दिया गया है, वह उसे पूरी ज़िम्मेदारी से निभाएँगे। इस अवसर पर राजीव जैन ने अजय राठौर को मिठाई खिलाकर मुबारकबाद दी। उपायुक्त ललित सिवाच ने कहा कि राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या चवालीस पर धरनारत किसानों की स्वास्थ्य जांच नियमित रूप से जारी है। इस दौरान बुधवार को उनतीस किसानों की थर्मल स्कैनिंग की गई, साथ ही 26 मास्क भी बांटे गए। उपायुक्त ने बताया कि बत्तीस किसानों को पैरासीटामोल की टैबलेट तथा 12 को बी कॉम्प्लेक्स की टैबलेट वितरित की गई। 26 किसानों को ओआरएस, 18 को रेंटेक, 8 को एम्लोडिपिन, 21 को सिट्राजिन और 18 मेट्रोजिल की टैबलेट बांटी गई हैं। उपायुक्त सिवाच ने धरनारत किसानों से अपील की है कि वे मास्क का प्रयोग अवश्य करें। कोरोना वायरस के संक्रमण के दृष्टिगत बचाव संबंधी उपाय अवश्य करने चाहिए। ट्रैफिक के नए नियमों को लेकर एक संदेश वायरल हो रहा है, जिसके तहत उसमें कोड दर्शाए गए हैं और बताया गया है कि किस श्रेणी को कितना जुर्माना अब यातायात के नियमों का पालन न करने पर लगाया जाएगा। आइए आपको बताते हैं पूरा विवरण। ट्रैफिक का नया कोड एवं नया फाइन। नियम: हेलमेट पिछला व्यक्ति, जुर्माना राशि हजार रुपये। बिना हेलमेट अगला व्यक्ति, जुर्माना राशि हजार रुपये। बिना नंबर प्लेट राशि पाँच सौ प्लस दो हज़ार रुपये। काला शीशा जुर्माना राशि पाँच सौ प्लस दो हज़ार। बिना सीट बेल्ट जुर्माना राशि हज़ार रुपये। सरकारी आदेश की अवहेलना जुर्माना दो हज़ार रुपये। नो पार्किंग पचास प्लस दो हज़ार रुपये। बिना लाइसेंस पाँच हज़ार रुपये। नाबालिग के साथ गाड़ी का परिचालन जुर्माना पच्चीस हज़ार। हल्के मोटर वाहन द्वारा ओवर स्पीडिंग जुर्माना दो हज़ार। वायु प्रदूषण जुर्माना दस हज़ार। खतरनाक तरीके से वाहन चलाना जुर्माना पाँच हज़ार रुपये। गलत दिशा में चलाना, गलत यू टर्न, वन वे में प्रवेश जुर्माना राशि पाँच हज़ार रुपये। गिलनल नहीं होना जुर्माना राशि पाँच हज़ार रुपये। ट्रैफिक विग्नल नहीं मानना जुर्माना राशि पाँच हज़ार। स्टॉप लाइन से आगे बढ़ना जुर्माना राशि पाँच हज़ार। गाड़ी चलाते समय मोबाइल पर बात करना जुर्माना पाँच हज़ार रुपये। बिना इंश्योरेंस जुर्माना दो हज़ार। ट्रिपल सवारी जुर्माना हज़ार रुपये। Our specialities: laminar flow modular OT, minimal incision, ICU backup, efficient anaesthetic and pain management team, experienced surgeon, imported standard implant, state of art physiotherapist support. Consult doctor Jagan Kansal, Tulip Hospital, Sonipat. अतिरिक्त उपायुक्त ने महिला विकास निगम की शिक्षा ऋण योजना के तहत दी आर्थिक सहायता। शिक्षा ऋण योजना के अंतर्गत नौ प्रार्थियों को ब्याज सब्सिडी के छह पॉइंट छब्बीस लाख रुपए के चेक किए वितरित। विधवा महिलाओं को स्वावलंबी बनाने के लिए किया गया साक्षात्कार का आयोजन। स्वरोजगार की स्थापना के लिए महिलाओं को दिलाया जाएगा बैंकों से ऋण। ADC.
हरियाणा में महिला विकास निगम के चेयरमैन एवं अतिरिक्त उपायुक्त अशोक कुमार बंसल ने निगम की शिक्षा ऋण योजना के अंतर्गत बुधवार को नौ प्रार्थियों को ब्याज सब्सिडी के 6.26 लाख रुपए के चेक वितरित किए। साथ ही उन्होंने निर्देशन में विधवा महिलाओं के साक्षात्कार का आयोजन भी किया, जिन्हें स्वरोजगार की स्थापना के लिए बैंकों से ऋण उपलब्ध करवाया जाएगा। अतिरिक्त उपायुक्त अशोक कुमार बंसल ने कहा कि हरियाणा महिला विकास निगम के शिक्षा ऋण योजना के तहत नौ आवेदकों को आर्थिक सहायता दी गई थी, जिन्हें आज ब्याज सब्सिडी के चेक प्रदान किए हैं। जो बेटियां एमबीबीएस, बीटेक तथा नर्सिंग की शिक्षा ग्रहण कर रही हैं, उनके लिए शिक्षा ऋण दिया गया था। इस दौरान इन बेटियों के अभिभावक भी मौजूद थे। साथ ही अतिरिक्त उपायुक्त की अध्यक्षता में गठित की गई छह सदस्यीय कमेटी ने बारह विधवा महिलाओं के साक्षात्कार भी लिए। इन महिलाओं को निगम की योजना के अंतर्गत स्वरोजगार स्थापना के लिए बैंकों से 28.40 लाख रुपए का ऋण दिलाया जाएगा, ताकि इनको आत्मनिर्भर बनाया जा सके। अतिरिक्त उपायुक्त बंसल ने कहा कि पशुपालन, कपड़े का कार्य, readymade garment, fast food, phenyl, किराना आदि के व्यवसाय के लिए ऋण उपलब्ध करवाया जाता है। आगरा केसरी महाकुटुंब के तत्वाधान में अग्रसेन धाम में उनतीस अगस्त को मनाएंगे जन्माष्टमी महोत्सव। उपायुक्त और पुलिस अधीक्षक मुख्य भक्त अतिथि के रूप में होंगे शामिल। सोनिया अग्रवाल। आगरा केसरी महाकुटुंब के तत्वाधान अग्रसेन धाम में उनतीस अगस्त को जन्माष्टमी महोत्सव धूमधाम से मनाया जाएगा, जिसमें मुख्य भक्त अतिथि के रूप में उपायुक्त ललित सिवाच तथा पुलिस अधीक्षक जशनदीप सिंह रंधावा हिस्सा लेंगे। साथ ही नगराधीश जितेंद्र जोशी भी समारोह में शिरकत करेंगे। यह जानकारी महोत्सव संयोजिका सोनिया अग्रवाल ने दी। समाज सेविका एवं महोत्सव संयोजिका सोनिया अग्रवाल ने बताया कि अग्रसेन धाम टीम के सानिध्य में आगरा केसरी फाउंडेशन के तत्वाधान में जन्माष्टमी महोत्सव के सफल आयोजन के लिए जोरदार तैयारियां की जा रही है। आजकल साइबर ठगी के मामलों में लगातार इजाफा हो रहा है। फोन, मैसेज और अब ओटीपी के जरिए ठगी के मामले सामने आ रहे हैं। ऐसे में आरबीआई ने डेबिट और क्रेडिट कार्ड से होने वाली ठगी को रोकने के लिए नए नियम बनाए हैं। अब ऑनलाइन पेमेंट के लिए ओटीपी के साथ कार्ड का पूरा नंबर फिल करना होगा, जिसके बाद ही आप भुगतान कर सकते हैं। अभी तक ओटीपी और कार्ड के पिछले लिखे सीवी नंबर से ही ऑनलाइन भुगतान हो जाता है, लेकिन जनवरी 2022 से यह नियम बदलने जा सकता है।
चिल्ला जी, मैं नहीं ओढ़ने वाली ये चुन्नी बुन्नी, मैं मॉडर्न बहू हूँ। और ये क्या नाम रखते हो अपने बेटे का? कालू।
चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। हम दोनों को सपोर्ट ज़रूर करें।
लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। समाचार व विज्ञापन के लिए नीचे दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। धन्यवाद।